तो गाइज़ स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Filmy Box Office पर। बात करेंगे Kangana Ranaut starrer film Thalaivi को लेकर, जो कि गाइज़ एक बार फिर से हो चुकी है रिलीज़। आपको बता दूँ, अब ये फिल्म ओटीटी पर रिलीज़ कर दी गई है आज से। चलिए गाइज़ जानते हैं इस फिल्म से जुड़ी अभी तक की सारी अपडेट्स। सबसे पहले आपको बता दूँ Thalaivi, जिसे कि डायरेक्शन दी एच विनोद ने, और ये फिल्म रिलीज़ हुई पैन इंडिया की तरह तमिल, तेलुगु और हिंदी भाषा में, जिसका बजट है गाइज़ सौ करोड़ रुपए। पर इस फिल्म ने कलेक्शन कुछ भी नहीं किया पैन इंडिया के होने के बावजूद। आपको बता दूं गाइज़ ये फिल्म बायोपिक है ऑफिशियल तौर पर Indian politician, Indian actress J Jayalalithaa की, जो कि गाइज़ अब हमारे बीच नहीं है। अब बात करें गाइज़ फिल्म को लेकर, तो आपको बता दूं फिल्म ने overall world wide box office से कलेक्शन किया होगा गाइज़ मुश्किल से मुश्किल अपने सोलह दिनों के अंदर अंदर पच्चीस करोड़ रुपए, बस, इससे ज़्यादा नहीं। और क्रिटिक्स ने भी इसकी रेटिंग इतनी खास नहीं दी, इस फिल्म को हर तरफ से नेगेटिव रिस्पांस मिला ऑलमोस्ट। गाइस आपको बता दूं इस फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है, यानी कि इंटरवल से पहले का सीन सबसे बेहुदा है और मुझे लगता है वो जो रियल नहीं है। कहने का मतलब गाइस मुझे ये फिल्म किसी तरह से बायोपिक लगी ही नहीं, लेकिन सेकंड हाफ फिर भी इंटरेस्टिंग है, आपका इंटरेस्ट क्रिएट करेगा। तो बढ़ते हैं गाइज अब ओटीटी से जुड़ी अपडेट। गाइज बात ये निकल कर आ रही थी सामने कि ये फिल्म रिलीज़ होगी लगभग बीस से बाईस पच्चीस दिन बाद रिलीजिंग के, लेकिन अभी सोलह दिन पूरे हुए हैं तो ये फिल्म रिलीज़ कैसे हो रही है ये मुझे भी नहीं पता। और प्लेटफॉर्म थे गाइज डिज्नी प्लस हॉटस्टार और अमेजोन, लेकिन अब अपडेट आ रही है गाइज नेटफ्लिक्स की तरफ से। तरन तरन आदर्श जो कि जाने माने क्रिटिक्स हैं, उन्होंने गाइज अपडेट दी है इस चीज़ की कि ये फिल्म आज से रिलीज़ हो गई है ओटीटी यानी कि नेटफ्लिक्स पर, जहां पर इस फिल्म को काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। वो रिस्पांस मिल रहा है इस फिल्म को गाइज जो इसको ओटीटी पर नहीं, सॉरी थिएटर्स में नहीं मिला। और ऐसा बताया जा रहा है कि ये फिल्म ज़्यादा नहीं ना अपने पहले दिन तीन से चार करोड़ का कलेक्शन आसानी से कर लेगी ओटीटी से। तो गाइज़ आपको Thalaivi फिल्म से जुड़ी ये अपडेट कैसी लगी हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और गाइज़ हो सके तो हमारे चैनल फिल्मी वुड को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you guys for watching and keep supporting. Bye bye, take care.